माता, पिता की प्रती कृटता आज हम जो कुछ है किसके कृपा से हैं लगता है कि मेरे जिवन की निर्मान में मेरे माबाप का भी कोई ρॉल रहा है, उनकी भी कोई भूमका रही है उनकी प्रती कृटता अज कल के पढ़े लिखे छोरों की हालत परी खराब है, वो भी अब माबाप की उपकार को उपकार नहीं गिनते हैं, उन्हें सोचना चाहिए, एक दिन एक बेटे के बहवार से तंग आकर माने कहा कि बेटा, तो किस से बात कर रहा है, मैंने तुझे जनम दिया, मैं तेरी मां हूँ, पाल पोस कर बढ़ा किया, तो किस से बात कर रहा है, थोड़ा तो सोच, बेटा तो अपने पैसे के हंकार में मस्त था, उसने का ठीक ये डायलग देना बंद कर, तुने मुझे जनम दिया, तो क्या मुझे पर एहसान कर दिया, तुने मुझे जनम दिया, तो क्या एहसान कर दिया, तुने मुझे जनम दि चाहता है, तो मैं तुझसे इतना ही पूछती हूँ, मैंने तुझे नौ महा तक पेट में रखा, सोच ले उस नौ महा का किराय कितना होता है, हिसाब लगा लेना, तुझे जन्म दिया उस घड़ी, मैंने अपार प्रशूती की वेद ना सही, तब तुझे जन्म दे भाई, ने तो तुझे पेट से ही पर लोग पहुँच गया होता, सोच ले तुझे उसका क्या मुल ले चुकाना है, मैंने तुझे दूद पिलाया, कितना दूद पिया तु पिलाया, नहलाया, धुलाया, मिमार पढ़ने पर तेरा उपचार कराया, उसका तो हिसाब देख ले, तेरे पास को हिसाब है, आज तुझे बरस का हो गया है, तेरे अब तक के जीवन में जो कुछ भी मैंने किया, तो हिसाब देख, और अगर लगा सके तो लगा, बेटे इ ममता को पैसे से तोनने की कोशिश मत करना, वो अमल है, इसे समझने की कोशिश कर, कास लोग इसका अकलन करे, उनके प्रती भी अकरतक गता का भाव,